हेलो दोस्तों, welcome back to polytechnic chemical guru. In this video we are going to know all about the how to introduce yourself. जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में देखेंगे कि अपना परिचय कैसे दिया जाता है। जैसा कि आप सभी को पता होगा दोस्तों, आप सभी का फिफ्थ सेमेस्टर हो चुका है, एग्ज़ाम भी हो चुके हैं। अब सिक्स सेमेस्टर में आप सभी के कॉलेज में कैंपस सिलेक्शन होंगे, कैंपस प्लेसमेंट होंगे, तो उस जगह पे self introduction बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, जहाँ पे आपको इंटरव्यू देते समय आपके जो भी इंटरव्यूअर रहेंगे वो आपसे पूछ लेते हैं कि आप अपना परिचय दीजिए, self introduction दीजिए। तो आप सभी को इंटरव्यू में बैठने से पहले self introduction आनी चाहिए। ये एक बेसिक नॉलेज होती है, बेसिक चीज़ें होती हैं जो आपको पहले से पता होनी चाहिए। तो इसीलिए मैंने सोचा कि आप सभी के लिए जो कि diploma student के लिए हो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे परेशान रहते हैं कि self introduction में कौन से पॉइंट्स को बताना चाहिए, कौन से पॉइंट्स को नहीं बताना चाहिए। इसीलिए मैं आप सभी को एक बेस्ट self introduction यहाँ पे इस वीडियो में प्रोवाइड कराने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, self introduction diploma students के लिए कुछ इस प्रकार है। सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, हमें जो भी इंटरव्यूअर हैं वहाँ पे, जो भी हमारे टीचर्स हैं जो प्रेजेंट रहते हैं वहाँ पे, उनको ग्रीटिंग्स देनी है। ग्रीटिंग्स का मतलब ये हुआ कि उनको क्या करना है, विशिंग करनी है। जो भी उस टाइम पे मॉर्निंग का समय होगा तो मॉर्निंग, आफ्टरनून का समय होगा तो आफ्टरनून। कैसे बोलेंगे, गुड आफ्टरनून सर, अगर सर हैं तो सर, अन्यथा अगर मैम है तो मैडम, ठीक। उसके बाद क्या है, नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा, first of all thank you for giving me this opportunity to introduce myself. सबसे पहला पॉइंट यही होना चाहिए दोस्तों कि आपको क्या करना है कि उनको थैंकफुली करना है कि आपने मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी मुझको मेरा परिचय बताने के लिए, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, अपना नाम बताना है। अपना नाम कैसे बता सकते हैं, my name is myself is, ठीक, my self मतलब my self निश्चल कसेरा, या फिर my name is Nischal Kasera. यहाँ पे एक निश्चल कसेरा मैंने नाम ले लिया है, वो आप अपने नाम के अनुसार वहाँ पे इंट्रोड्यूस करेंगे। तो क्या है दोस्तों, अब नेक्स्ट क्या आता है, आप अपना नाम बताने के बाद तुरंत क्या बताएंगे कि आप कहाँ से बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, I am basically from Sultanpur. जैसा कि मैं सुल्तानपुर से हूँ तो क्या बताया, I am basically from Sultanpur but currently staying in Amroha for my studies. लेकिन मैं क्या है कि अभी अमरोहा में हूँ अपनी पढ़ाई के लिए, ठीक है दोस्तों। ये अपना थर्ड पॉइंट हो गया। अब क्या है कि आपने इसके पहले क्या किया था इसको बताना है। I have done my class tenth from Sun International School Sultanpur. हमने इसके पहले क्या किया कि क्लास टेंथ मैंने अपना कंप्लीट किया, कहाँ से, सुल्तानपुर से। I belong to a joint family. ये क्या है दोस्तों, ऑप्शनल है, अगर आप बताना चाहें तो बताइए, अन्यथा आप अपने इस जगह पे अपनी एज को डिस्कस कर सकते हैं, वहाँ पे आप अपनी एज को बता सकते हैं। अब क्या होगा दोस्तों, आप अपनी स्ट्रेंथ बताएँगे। स्ट्रेंथ क्या है? My strength are I am self motivated, hard working and a discipline person. तो ये हो गई आपकी स्ट्रेंथ। अब क्या है दोस्तों, आपको अपने गोल्स के बारे में वहाँ पे कुछ डिस्कस करना होगा। तो my short term goal is to get a job in a reputed company. क्या है दोस्तों, एक अच्छी सी कंपनी में जॉब चाहिए। My long term goals is to achieve a good position where I can build my career as well as organisation too. जहाँ पे मैं अपना करियर अच्छे से बना सकूँ, वहाँ पे मुझको ऐसी पोजीशन मुझको चाहिए। तो ये हो गया मेरा लॉन्ग टर्म गोल्स। उसके बाद क्या बताना है दोस्तों, अपनी हॉबी बतानी है। My hobbies are reading book, teaching and listening music. उसके बाद क्या कहना है दोस्तों, दैट्स ऑल अबाउट मी। क्या है कि ये जितना भी मैंने बताया ये मेरे बारे में है, थैंक यू सो मच। तो आपका Introduction यहीं ख़त्म हो जाता है। तो self introduction अगर आपको इंटरव्यू के लिए देना है डिप्लोमा करते हुए, तो आपका self introduction ये बहुत है। इतने पॉइंट आप बता देंगे तो ये इनफ होता है वहाँ पे।